बिल्कुल सही आपने कहा और आपने सही आंकड़े भी दिए। तो जो इन्फ्लेशन का रेट होता है उसका मतलब ये नहीं होता कि जब वो कम होता है तो दाम गिरने लगते हैं। ये हमारे दिमाग में कंफ्यूजन होता है। हम सोचते हैं कि इन्फ्लेशन रेट कम हुआ तो अब जो दाम गिर रहे होंगे, पर ये आप समझिए कि जैसे इन्फ्लेशन रेट अगर 10% है तो इसका मतलब जो चीज़ पहले सौ रुपये की थी वो अब 110 की हो गई। अब अगले साल अगर 5% का रेट ऑफ इन्फ्लेशन है तो इसका मतलब ये नहीं कि दाम 105 हो गया, दाम 115.5 हो गया।
हाँ।
तो यानी कि इन्फ्लेशन रेट कम होने से दाम नहीं कम होते हैं। और हमारे यहाँ असंगठित क्षेत्र से चौरानवे प्रतिशत लोग काम करते हैं, उनको कोई इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन नहीं मिलता है। तो जब दाम बढ़ते रहते हैं तो उनकी जो परचेजिंग पावर है वो कम हो जाती है। और अभी आईएलओ की रिपोर्ट आई है, वो भी यही बात कह रही है कि परचेजिंग पावर 2019 के बाद कम हो गई है, खासकर असंगठित क्षेत्र में, क्योंकि चौरानवे प्रतिशत लोगों के ऊपर असर पड़ा, उनके ऊपर दोहरी मार पड़ी। जैसे आपने बताया कि रोजगार भी कम हुआ, और रोजगार की बात तो ये है कि 190 मिलियन यानी 19 करोड़ लोगों ने काम ढूंढना ही बंद कर दिया है। यानी कि जो हमारे जो बेरोजगारी के जो आंकड़े आते हैं वो आते हैं कि कितना हमारा लेबर फोर्स है। तो अगर 450 मिलियन यानी 45 करोड़ का जो है लेबर फोर्स है तो उसमें अगर 7 या 8 प्रतिशत लोग हैं जो काम नहीं मिल रहा है तो करीब ढाई करोड़ हो गए। लेकिन उसके ऊपर 19 करोड़ हैं, महिलाएं हैं, जो शिक्षित युवा हैं, उन्होंने काम ढूंढना ही बंद कर दिया क्योंकि काम मिल ही नहीं रहा है। तो कुल मिला के अभी हम लोगों ने एक रिपोर्ट जारी की है रोजगार बेरोजगारी पे, तो उसमें बताया कि 320 मिलियन यानी 32 करोड़ लोगों के पास तो पूरा काम है, लेकिन 278 यानी 27.8 करोड़ उनके पास पूरा काम नहीं है। तो वो परिवार के ऊपर एक जो बर्डन हो जाता है, परिवार को उनके लिए जो पैसा कमाना पड़ता है, तो उससे गरीबी बढ़ जाती है। तो यानी कि कुल मिला के बेरोजगारी और जो ये दाम बढ़ना है, इन दोनों की वजह से गरीबी बढ़ती है और समस्या मुश्किल में आ जाती है।
जो अभी नरेंद्र तनेजा कह रहे थे प्रोफेसर Arun Kumar की महंगाई पूरी एक विश्वव्यापी समस्या है, इकलौता भारत ही इसे नहीं झेल रहा है। तो जब हम बाकी देशों से तुलना करने लगते हैं, वो कितनी सार्थक होती है कि भाई बाकी देशों में भी ये हाल है। यहां पर तो जो गरीबी का आलम है, अगर हम इक्यासी करोड़ पैंतीस लाख लोगों को मुफ्त में अनाज देना हमें पड़ रहा है, तो महंगाई की मार दूसरों देशों के मुकाबले हम कहने लगे, कंपेयर करने लगे, is that a fair comparison?
जी नहीं, वो फेयर कंपैरिजन इसलिए नहीं है क्योंकि जो उन्नत देश हैं वहाँ पे ज़्यादातर लोग संगठित क्षेत्र में होते हैं, तो जैसे जैसे दाम बढ़ते हैं उनकी तनख्वाह भी बढ़ती है। हमारे यहाँ क्योंकि चौरानवे प्रतिशत लोग असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं तो उनकी तनख्वाह नहीं बढ़ती, तो उनके यहाँ आठ प्रतिशत इन्फ्लेशन भी वो झेल लेते हैं। हमारे यहाँ चार प्रतिशत इन्फ्लेशन भी मुश्किल हो जाता है असंगठित क्षेत्र के लिए। तो हम कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि हमारे यहाँ गरीबी अलग तरह की है। आपने देखा पैंडेमिक के दौरान जो असंगठित क्षेत्र के लोग थे वो पलायन किया उन्होंने शहरों से गांव की तरफ। इतना बड़ा पलायन आपने और किसी देश में नहीं देखा, किसी और बड़े देश में नहीं देखा कि वहां पे पलायन किया हो। तो हमारे जो गरीब लोग हैं, जैसे ई श्रम पोर्टल पे 28 करोड़ लोग रजिस्टर्ड हैं, वो उसमें से चौरानवे प्रतिशत लोग बता रहे हैं कि उनकी आमदनी दस हज़ार रुपये से कम है। अब अगर आप वर्ल्ड बैंक की जब पॉवर्टी लाइन देखें तो अब उन्होंने एक दशमलव नौ डॉलर से दो दशमलव एक पाँच डॉलर कर दी है। तो यानी कि एक सौ छिहत्तर रुपये पीपीपी के टर्म्स में जब पॉवर्टी लाइन हुई, यानी कि तेरह हज़ार पचास रुपये उनकी पॉवर्टी लाइन हुई पीपीपी के टर्म्स में।
हम्म।
तो हमारे यहाँ तो चौरानवे प्रतिशत लोग हैं, वो तो कह रहे हैं कि हम दस हज़ार रुपये से कम कमाते हैं, तो यानी कि चौरानवे प्रतिशत लोग एक तरह से गरीबी की रेखा के नीचे हैं। बस मान लीजिए कि हमारे यहाँ काले धन की अर्थव्यवस्था है, उसके चलते हुए कुछ लोगों की अतिरिक्त भी है, पर फिर भी एक बहुत बड़ा तबका है जो गरीब है और उसके ऊपर सबसे ज्यादा मार पड़ती है जब जो है गेहूं के दाम, जब जो है चावल।
और जब ये आंकड़ों की बात करते हैं, आपने थोड़ा सा इशारा भी किया, जब आंकड़े होते हैं, अब वो चाहे गैस के, गैस सिलेंडर भाई एक हजार तिरपन रुपए है ना, पेट्रोल एक सौ बीस रुपए हमने दाम दिए, डीजल के एक सौ दस दिए, वो पचानवे छियानवे अट्ठानवे के करीब है। तो ये हम बस कंफर्ट इस बात का ले रहे हैं कि जी हाँ थोड़े से पहले के मुकाबले दाम कम हो गए, पर दाम तो अभी भी हमें मार दे रहे हैं ना। और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें लगातार गिर रही हैं, अब ये बढ़ती हुई कीमतें नहीं हैं।
नहीं, देखिए, इन्फ्लेशन रेट के कम होने का मतलब ये नहीं कि दाम कम हो रहे हैं, दाम तो बढ़ ही रहे हैं। जैसे कि अगर आप एक बस है, आप बस में जा रहे हैं, बस स्टैंड की तरफ जा रही है, तो उसकी स्पीड कम हो रही है लेकिन बढ़ तो आगे रही है।
हम्म
तो उसका असर तो यही है कि अगर इन्फ्लेशन रेट पाँच प्रतिशत भी है तो दाम तो बढ़ रहे हैं। जैसे मैंने उदाहरण दिया कि 100 से 110 हुआ और अगले साल अगर पाँच परसेंट इन्फ्लेशन हुआ तो वो 115 हो गया, वो 105 नहीं हुआ।
हम्म
तो 115 और उतनी जो बीच में तनख्वाह तो बढ़ी नहीं, तो जो उसकी जब मार पर, बराबर पड़ती रहती है। इसलिए हमारे यहाँ पाँच प्रतिशत इन्फ्लेशन भी बहुत ज़्यादा है और आठ प्रतिशत हमको कंपेयर नहीं।
ठीक है नरेंद्र तनेजा, महंगाई ठीक है, आपने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में भी देखना होगा, पर यहां पर मार ज्यादा पड़ रही है और ये मार अभी।